साल 2020 के पहले दिन जनता को महंगाई का डबल डोज मिला है आज से बिना सबसीडी वाला घरेलू गैस सिलिंडर महंगा हो गया और ट्रेन का किराया भी बढ़ गया है लगातार पांचवी महीने लपीजी गैस सिलिंडर के कीमत में इदाफा हुआ है महानगरो में इसकी कीमत में 21.50 रुपे तक का इदाफा हुआ है वही रेल्वे ने किराय में एक पैसे से लेकर चार पैसे परती किलोमीटर तक की बढ़ोतरी की है किराय में बडोतरी का ज्यादा असर उन यातिर पर पड़ेगा जो लंबी दूरी की यातरा करते हैं दूरी जितनी अधिक होगी किराया उतना ही अधिक होगा महानगरों में 14.2 kg वाला इंडेन गेस 22 रुपे तक महगा हो गया है इंडियन ओयल कोर्पोरेशन की वेबसाइट पर उपलब्द जानकारी के मताबिक 14.2 kg वाले एल्पीज सिलेंडर की कीमत दिल्ली में 714 रुपे कोलकत्ता में 747 रुपे मुंबई में 684.50 रुपे और चेनई में 734 रुपे है अगस्त महीने से घरेलू गैस करीब 140 रुपे तक महगा हो चुका है दिसंबर में 14.2 kg वाले घरेलू गैस की कीमत दिल्ली में 695 रुपे कोलकत्ता में 725.50 रुपे मुंबई में 665 रुपे और चेनई में 714 रुपे थी अगस्त के महीने में रसोई गैस सिलेंडर करीब 62 रुपे सस्ता हुआ था उसके बाद हर महीने कीमत में उच्छा लाया है अगस्त महीने से घरेलू गैस करीब 140 रुपे तक महगा हो चुका है 19 किलोग्राम वाले सिलेंडर की कीमत में भी करीम 33 रुपे तक का इजाफा हुआ है एक जन्वरी से यानि नए साल से इस सिलेंडर की कीमत दिल्ली में 1241 रुपे और कॉलकाता में 1308.50 रुपे मुंबई में 1190 रुपे और चेनई में 1363 रुपे है दिसम्बर में 19 किलोग्राम वाले सिलेंडर की कीमत दिल्ली में 1211.50 रुपे और कॉलकाता में 1275.50 रुपे है वाही मुंबई में 1160.50 रुपे और चेनई में 1333 रुपे थी रेल्वे ने सब अर्बन किराय में कोई बडोतरी नहीं की है जबकि और्डनरी नोन एसी नोन अब अर्बन किराय में परति किलोमीटर एक पैसे की बडोतरी की गई है रेल्वे ने मेल एक्सप्रेस ट्रेनों को नोन एसी ट्रेनों के किराय में दो पैसे जबकि वाता नुकुली शेनी के किराएं में चार पैसे प्रती किलोमेटर की बडोतरी की गई है नए किराएं में शताबदी राजधानी तथा दुरंतो जैसी टेने भी शामिल है रिजर्वेशन फी और सुपरफास चार्ज में कोई परिवर्टर नहीं किया गया है पहले से बुक की गई टिक्टो पर किराएं में बडोतरी का कोई असर नहीं पड़ेगा किराएं में बडोतरी को हम उधारन द्वारा समझाने की कोशिश करते हैं दिल्ली कोलकता राजधानी एक्सप्रेस 1447 किलोमेटर की दूरी तै करते हैं जिसके किराएं में चार पैसे प्रति किलोमेटर की बडोतरी की गई है जिसके हिसाब से किराएं में 58 रुपए की बडोतरी हो जाएगी ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर आड़ सब्सक्राइब करें धन्यवाद